Hi, this is Paritosh and you are watching I speak about stocks. Last week हमने वीडियो बनाई थी जिसमें हमने कुछ स्टॉक्स रिकमेंड करे थे आपको एल्गोरिथम के बेसिस पर, जिसमें मैंने जो मैं एल्गोरिथम यूज़ करता हूँ वह है हमारा बुलिश Heikin-Ashi होना चाहिए और हमारा मूविंग एवरेज बैंड को ब्रेकआउट होना चाहिए और डार्विस लुक बैक पीरियड को ब्रेकआउट होना चाहिए। इन तीनों के बारे में मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में बताया हुआ है, तो वो मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे मेंशन कर दूँ, आप वो वीडियोस रेफर कर सकते हो। तो लास्ट वीक जो हमने वीडियो में डिस्कस करे थे स्टॉक्स, वो था हमारा अदानी पोर्ट, जहाँ पे हमने लास्ट वीक में we made a money of three percent के करीब का return. H D F C life we made a two point eight zero percent के करीब का return last five days. Balaji Amines में हमने काफ़ी अच्छा पैसा कमाया है, we made a sixteen percent kind of return in last five days. S B I card में we made a five point seven eight percent return और जुबिलेंट इंग्रेविया में we made a nine point eight one eight eight percent returns. ये पांचों स्टॉक्स मैंने अपनी लास्ट वीडियो में डिस्कस करे थे इसी एल्गोरिथम के बेसिस पर। लेकिन लास्ट वीक हमने अपने एल्गोरिथम को रन करा था निफ्टी 200 में। आज इस वीक में हम निफ्टी स्मॉल कैप 100 में अपने एल्गोरिथम को रन कर रहे हैं और इस एल्गोरिथम को रन करने के बाद जो लिस्ट निकल के आई है उसमें से चार स्टॉक्स जो है जो मैं आप लोगों को सजेस्ट कर सकता हूँ इस वीक के लिए, अगर आप आपकी रिस्क एपेटाइट आपको अलाउ करती है तो। वो सबसे पहला नाम आता है शोभा डेवलपर्स। शोभा डेवलपर्स कुछ टाइम से एक रेंज में चल रहा था, लेकिन अभी रिसेंटली अपनी रेंज को ब्रेकआउट करा है ऑल टाइम हाई पर, और अपने हमारा जो मूविंग एवरेज बैंड यूज़ करते हैं लास्ट फाइव डेज़ का जो भी हाई है और लो है उसका बैंड बना के और डेमा को वो भी ब्रेकआउट हुआ है with a Darvas look back period, Darvas breakout भी हुआ है। तो मुझे लगता है शोभा डेवलपर्स एक अच्छा स्टॉक है अगर आपको सात से दस दिन के लिए ट्रेड करनी है। इसके अलावा दूसरा जो नाम आता है वो है डेल्टा कॉर्प। डेल्टा कॉर्प भी काफ़ी टाइम से एक कंसोलिडेशन फेस में था, लेकिन रिसेंटली अभी कुछ वॉल्यूम्स बनने लगी है और वॉल्यूम्स के साथ में ब्रेकआउट हुआ है और मूविंग एवरेज को बैंड को ब्रेकआउट प्लस हमारा Darvas look back period breakout. ये जो मेरा सेट ऑफ रूल्स है जो मैं एल्गोरिथम में यूज़ करता हूँ, तो उसी के बेसिस पर ये सेटअप के हिसाब से मैं आपको स्टॉक सेलेक्ट करके बता रहा हूँ। तो डेल्टा कॉर्प में भी आप कंसिडर कर सकते हो, सात से दस दिन के लिए ट्रेड लेना चाहते हो या स्विंग ट्रेड करना चाहते हो। एक ज़रूरी चीज़ है जो मैंने आपको शोभा में नहीं बताया, आपको ध्यान रखना है, देखो बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड नहीं करना। तो स्टॉप लॉस 600 का मार्क जरूर करके रखिए, अगर 600 को एग्जिट हिट करता है तो आप इस स्टॉक से एग्जिट कर लेना। अगर ये 650 के लेवल को सस्टेन करता है तो ये रैली इंटैक्ट है, मतलब ये वी कैन कंसिडर कि रैली इंटैक्ट रहेगी आगे का। जैसे कि लाइक लास्ट जब ये ब्रेकआउट हुआ था तो we made a very good money, तो similar kind of pattern we can consider this time as well. Delta Corp में भी, भी सेम हमारा 165 का स्टॉप लॉस मार्क करके रखो, अगर ये लेवल टूटता है तो हम यहाँ से स्टॉप एग्जिट कर लेंगे। 185 का इंपॉर्टेंट लेवल है, अगर ये सस्टेन करता है तो we can make a very we can enter in this stock.
एक सौ पचासी का जरूरी लेवल था, वो ब्रेकआउट हो चुका है। आ, इसके बाद आ, हमारा जो नाम आता है वो आता है दीपक नाइट्रेट। दीपक नाइट्रेट भी कुछ टाइम से कंसोलिडेशन में चल रहा था, काफ़ी टाइम से, और अभी रिसेंटली इसने ब्रेकआउट दिया है डार्वेस लुक बैक पीरियड को विद द बुलिश Heikin-Ashi और मूविंग एवरेज के बैंड को ब्रेकआउट। तो दीपक नाइट्रेट में भी जो कि ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, ये एक अच्छा ट्रेड हो सकता है वीक के लिए, सात दिन के लिए, और इवन आप इस स्टॉक को तो लॉन्ग टर्म होल्डिंग के लिए भी रख, रखा जा सकता है। आ, अगला नाम जो आता है वो गाइस वो आता है हमारा रेडिको। रेडिको में भी आपने रिसेंटली हमारा जो round bottom round bottom pattern है उसको ब्रेकआउट मिला है, प्लस हमारे bullish Heikin-Ashi bullish Heikin-Ashi pattern intact है, मूविंग एवरेज बैंड ब्रेकआउट है विद द वॉल्यूम्स। ऑब्वियसली ये सारे स्टॉक जो मैं बता रहा हूँ ये वॉल्यूम्स के साथ में हैं। तो ये चार स्टॉक्स निकल के आते हैं इस बार के, इस वीक के लिए, जिसमें हम we can keep an eye, we can keep we can add this stocks in our watch list. Sobha, Radico, Delta Corp, Deepak Nitrite. Guys अगर आपके रिस्क एपेटाइट आपको अलाउ करती है तो ही इनमें ट्रेड लेना और बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड मत करना। We are a directional trader, we are a momentum trader. तो बेसिकली हम मोमेंटम को मोमेंटम के बेसिस पे ट्रेड करने की कोशिश करते हैं, और ये मेरा कुछ सेट ऑफ रूल्स है जिसको मैं यूज़ करता हूँ एल्गोरिथम के बेसिस पर। तो this is also the part of passive income club group. Passive income club group एक हमारी कम्युनिटी है जहाँ पे हम इसी तरीके से कुछ इन्वेस्टमेंट आइडिया अपने लोगों के साथ, अपने कम्युनिटी मेंबर के साथ शेयर करता रहता हूँ, और बीच बीच में उनको काफ़ी सारे Strategies भी डिस्कस करते हैं, वहाँ पे सेट ऑफ रूल्स डिस्कस करते हैं। तो अगर if you want to join passive income club group तो उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोसेस नोट छोड़ रहा हूँ, वहाँ पे कैसे ज्वाइन कर सकते हो मेरा passive income club group. Passive income club group का ये पार्ट है जहाँ पे मेरा मोटिव है कि आप हर महीने stock market से एक एक इनकम जनरेट कर सको, बट विदाउट टेंशन। तो मेरा मेन पर्पस रहता है कि सिर्फ वीक टू वीक आप एक एक एनालिसिस तैयार करो और उसको इन्वेस्ट उसके बेसिस पर आप ट्रेड लो। तो मैं वीक टू वीक और जब भी मुझे इन्वेस्टमेंट आइडिया लिखता है एल्गोरिथम के बेसिस पर लेक्ट होता है तो वो मैं अपने कम्युनिटी मेंबर के साथ शेयर करता हूँ। तो उसका डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक मेंशन किया हुआ है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, लाइक जरूर कीजिए। We are targeting two hundred likes in this video. जैसे ही टू हंड्रेड लाइक्स आते हैं तो I will share one very good strategy with all of you, जो कि जिसका मैं बैक टेस्टिंग भी तैयार कर रखे हुए। इन सारी Strategies का मैंने बैक टेस्टिंग अपनी पुरानी वीडियोस में बताया हुआ है। साथ में अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मैं इसी तरीके से एल्गोरिथम के बेसिस पर आपको इन्वेस्टमेंट आइडिया सजेस्ट करता रहता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, कुछ नए स्टॉक्स के साथ, कुछ नए चार्ट्स के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।